नमस्कार, आप देख रहे हैं Newsaapka. 5 लाख ईनामी नक्सली ने gumla में आज किया है आत्मसमर्पण। 4 पुलिसकर्मियों की हत्या में शामिल 5 लाख का इनामी भाकपा माओवादी नक्सली खुदी मुंडा ने आत्मसमर्पण कर दिया है। मंगलवार को पुलिस लाइन में आयोजित कार्यक्रम में खुदी मुंडा ने विधिवत रूप से रांची रेंज के डीआईजी अनूप बिरथरे के सामने आत्मसमर्पण कर दिया है। इस दौरान gumla एसपी और सीआरपीएफ के अधिकारी भी उपस्थित रहे। भरनो प्रखंड के बटकुरी गांव का रहने वाला खुदी मुंडा भाकपा माओवादी संगठन में सब जोनल कमांडर पर है। उसके ऊपर झारखंड पुलिस ने 5 लाख रुपए और एनआई ने 1 लाख रुपए का इनाम भी रखा था। खुदी मुंडा पर gumla, सिमडेगा, लातेहार जिला के थानों में 50 केस दर्ज हैं। चैनपुर थाना में हमला हो, चैनपुर ब्लॉक भवन को उड़ाने की साजिश और चैनपुर पुलिस पर हमला कर 4 पुलिसकर्मियों को मारने की घटना में भी खुदी शामिल रहा है। खुदी मुंडा पिछले 2 वर्ष से पालकोट और सिमडेगा के सीमांत में अपनी गतिविधियों को चलाता था। पिछले में 2 कमांडर राजेश उरांव और लाजिम अंसारी के एनकाउंटर में मारे जाने के बाद से ही खुदी मुंडा ने आत्मसमर्पण करने का फैसला लिया था। नक्सली खुदी मुंडा ने कहा कि 1996 में अपने चचेरे भाई पूर्व में माओवादी का सक्रिय सदस्य बोबी मुंडा के लिए सामान पहुंचाने और पुलिस के आवागमन की सूचना देने का कार्य करता था। 1999 में चचेरे भाई के साथ लापुंग थाना क्षेत्र में हथियारों की लूटपाट और नक्सली घटनाओं में शामिल रहा। वर्ष 2021 में गिरफ्तार होकर जेल में चला गया, जिसके बाद जेल में बंद रहने के दौरान ही उग्रवादी संगठन के कई सदस्यों से जान पहचान हुई। 2005 में जेल से बाहर आने के बाद पारिवारिक विवाद के कारण भाकपा माओवादी के कमांडर मनोज नेगसिया और सिल्वेस्टर लकड़ा के संपर्क में आया और दस्ता के साथ रहने लगा। वर्ष 2018 में पालकोट कोलेबिरा सिमडेगा gumla क्षेत्र का एरिया कमांडर बनाया गया। इसके बाद वर्ष 2009 में रीजनल कमांडर सिल्वेस्टर लकड़ा द्वारा पालकोट सिमडेगा क्षेत्र का सब जोनल कमांडर बनाया गया। सरकार की आत्मसमर्पण नीति से प्रभावित होकर जो है मैंने सरेंडर किया है, ऐसा कहना है इस माओवादी का। फिलहाल झारखंड में लगातार नक्सलियों की गतिविधियों को अब झारखंड पुलिस रोकते हुए नजर आ रही है, क्योंकि जिस तरीके से आत्मसमर्पण की नीति एक तरह से कहा जाए तो सफल होते हुए दिखाई दे रही है। लगातार नक्सली की गतिविधियों पर नजर रखते हुए कई ऑपरेशन भी झारखंड पर चलाए जा रहे हैं। साथ ही आपने देखा ही होगा पिछले हमारे वीडियो में किस तरीके से एक पीएलएफआई संगठन जो कि काफ़ी ज़्यादा झारखंड के कई क्षेत्रों में सक्रिय था, उसके ऊपर भी लगाम लगाने की कोशिश झारखंड पुलिस के द्वारा लगातार जारी है। और अब ये देखने को मिल रहा है कि उसके जितने भी सक्रिय सदस्य हैं वो पकड़े जा रहे हैं, या फिर पिछले कई वर्षों की हम बात करें तो वो मारे भी जा चुके हैं। लेकिन फिलहाल जो कुछ कुख्यात अपराधी अभी भी खुलेआम घूम रहे हैं उन्हें भी पकड़ना बाकी है। इस पर लगातार पुलिस की रणनीति बन रही है और साथ ही साथ नक्सली संगठन को भी नेस्ताबूद करने के कई ऑपरेशन अब भी झारखंड में चलाए जा रहे हैं। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Newsaapka. धन्यवाद।